नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए।
पीपल का पेड़ अपनी घनी छांव और ताज़ा प्राणवायु के लिए जाना जाता है और इसकी पूजा भी की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पीपल का पेड़ आपको सेहत से जुड़े लाभ भी दे सकता है?
पीपल के पत्तों में protein, fibre, calcium, iron, manganese, copper जैसे ज़रूरी पोषक तत्व मौजूद होते हैं। साथ ही anti diabetic, anti inflammatory, antioxidants,
antibacterial, anti immunisic गुणों से युक्त होता है। आइए जानते हैं पीपल के स्वास्थ्य लाभों के बारे में। ये तो बात होगी पीपल के स्वास्थ्य लाभों के बारे में। अभी आपको कौन सी बीमारी में इसे कितनी मात्रा में तथा कैसे सेवन करना है इसके बारे में जान लीजिए।
जब आप पीपल के पत्तों को पानी में उबालते हैं तो इनमें मौजूद सभी गुणों को पानी अवशोषित कर लेता है और यह एक बेहतर हेल्थ ड्रिंक बन जाता है। यह ड्रिंक डायबिटीज़ रोगियों में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है, हृदय रोगों की जोखिम को कम करने और दिल को स्वस्थ रखने में मदद करता है, खराब कोलेस्ट्रॉल कम करने में और हाई बीपी को नियंत्रित रखने में मदद करता है। यह शरीर को डिटॉक्स करने में मददगार होता है, शरीर और रक्त में मौजूद हानिकारक कणों और टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है और शुद्ध करता है। यह पाचन को दुरुस्त करने में भी काफ़ी लाभदायक होता है। पेट संबंधी सभी समस्याओं को भी दूर करने में काफ़ी लाभदायक होता है।
इस ड्रिंक को पीने से फूड पॉइजनिंग की समस्या में भी लाभ होता है। यदि आपको फूड पॉइजनिंग हुआ है, यानी कोई भी चीज़ खाने से आपको उल्टियाँ हो रही है, दस्त लग गया है, तो आप इस ड्रिंक का सेवन ज़रूर कीजिए। इसे पीने से फूड पॉइजनिंग की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। यदि किसी को सांस संबंधित तकलीफ रहती है तो उनके लिए ये उपाय काफ़ी लाभदायक हो सकता है। इसके लिए पीपल के पेड़ की छाल का अंदरूनी हिस्सा निकालकर सुखा ले। सूखे हुए इस भाग का चूर्ण बनाकर खाने से सांस संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती है। इसके अलावा पीपल के पत्तों को दूध में उबालकर यदि पिया जाए तो दमा की समस्या भी ठीक हो जाती है। यदि आपको कब्ज़ रहता है, गैसेस की समस्या है, आपका पेट ठीक से साफ नहीं होता है, बहुत ज़्यादा पित्त रहता है, पेट दर्द की समस्या आपको रहती है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, पीपल के ताज़े पत्तों का रस निकालकर सुबह शाम एक एक चम्मच पीने से केवल पित्त की समस्या ही नहीं तो कब्ज़ और गैसेस की समस्या भी ठीक हो जाएगी। दांतों के लिए भी पीपल के पेड़ को वरदान माना गया है। पीपल की दातुन करने से दांत मजबूत होते हैं और दांतों में दर्द की समस्या समाप्त हो जाती है। त्वचा पर होने वाली समस्याओं जैसे दांत, खाज, खुजली में पीपल के कोमल पत्तों को खाने या इसका काढ़ा बनाकर पीने से लाभ होता है। इसके अलावा फोड़े फुंसी जैसी समस्याएं होने पर पीपल की छाल को घिसकर लगाने से काफ़ी लाभ होता है।
शरीर के किसी हिस्से में घाव हो जाने पर पीपल के पत्तों का गर्म लेप लगाने से घाव सूखने में मदद मिलती है। सर्दी जुकाम जैसी समस्या में भी पीपल लाभदायक होता है। पीपल के पत्तों को छांव में सुखाकर मिश्री के साथ इसका काढ़ा बनाकर पीने से काफ़ी लाभ होता है। इससे सर्दी जुकाम जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है। त्वचा का रंग निखारने के लिए भी पीपल की छाल का लेप या इसके पत्तों का प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा यह त्वचा की झुर्रियों को कम करने में भी मदद करता है। पीपल की ताज़ी जड़ को भिगोकर त्वचा पर इसका लेप करने से झुर्रियाँ कम होने लगती हैं। यदि आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस यानी कि तनाव रहता है तो आप क्या करें, पीपल की ताज़ी पत्तियों को नियमित रूप से चबाएं। इससे तनाव काफ़ी कम होता है और ये बढ़ती उम्र के असर को भी कम करता है। दोस्तों, गर्मियों के दिनों में नकसीर की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। नकसीर यानी कि नाक से खून बहने की समस्या। यदि किसी को भी नकसीर की समस्या होती है तो ऐसे में क्या करें, पीपल की कोमल पत्तियों को तोड़कर इसका रस निकालें और इस रस की कुछ बूंदें नाक में डालें। इससे आपको तुरंत लाभ होगा। एक प्रयोग आप और कर सकते हैं, पीपल की पत्तियों को मसल कर सूंघने से भी नकसीर में लाभ होता है। यदि आपकी एड़ियाँ बार बार फट जाती हैं तो आप क्या करें, पीपल की पत्तियों को तोड़कर इसका दूध निकालें और ये दूध फटी हुई एड़ियों पर लगाएं। कुछ ही दिनों में आपकी फटी एड़ियाँ ठीक हो जाएगी और काफ़ी कोमल और मुलायम हो जाएगी। यदि आपको पीलिया की समस्या है तो आप क्या करें, पीपल की कोमल चार से पाँच पत्तियाँ ले लें, इन्हें अच्छे से धोकर एक मिक्सर के जार में डालें, थोड़ी सी मिश्री डालें और थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से पीस लें। इसे एक शरबत की तरह बना लें और छान कर सुबह शाम तीन से पाँच दिनों तक लगातार पिए। कुछ ही दिनों में आपकी पीलिया की समस्या ठीक हो जाएगी। यदि आपको ताज़ी पत्तियाँ रोज़ाना नहीं मिल सकती है तो आप क्या करें, पीपल की कुछ पत्तियों को लेकर अच्छे से धो लें, छोटे टुकड़ों में तोड़कर घर के अंदर ही इन्हें सुखा लें और इसका पाउडर बना लें। आपको यहाँ ये धागे वाली मिश्री ले लेना है और इसका भी पाउडर बनाकर रख लेना है। अब आप क्या करें, जितनी मात्रा में आप पीपल के पत्तों का पाउडर ले रहे हैं उतनी ही मात्रा में आपको मिश्री का पाउडर भी लेना है। इसे अच्छे से मिला देना है और किसी एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। अभी आप क्या करें, सुबह और शाम खाली पेट एक गिलास पानी में एक चम्मच पाउडर डालें और इसका शरबत बनाकर पी लें। इस इस शरबत का सेवन आपको सुबह शाम पाँच दिनों तक करना है। यदि पाँच दिनों में आपको लाभ नहीं होता है तो आप इसे एक सप्ताह तक ले सकते हैं, इससे कोई भी हानि नहीं होती है। यदि किसी को हकलाने की समस्या है तो क्या करें, फल के पके हुए फलों को सुखाकर इसका चूर्ण बनाएं। इस चूर्ण को शहद के साथ सेवन करने से कुछ ही दिनों में हकलाने की समस्या ठीक हो जाती है।
अगर आपको पीपल की ताज़ी पत्तियाँ रोज़ाना मिल सकती हैं तो आप ताज़ी पत्तियों का रस निकालें और इसमें शहद डालकर इसका सेवन करें। इससे भी हकलाने की समस्या ठीक हो जाती है और वाणी में भी सुधार होता है। किसी विषैले जीव के काटे जाने पर तुरंत जहर का असर होने लगता है। ऐसे में उस व्यक्ति को चिकित्सक के पास ज़रूर दिखाएं, लेकिन यदि चिकित्सक के पास पहुंचने में समय लग रहा है तो ऐसे में पीपल की पत्तियों का रस उस व्यक्ति को पिलाते रहिए, जिससे जहर का असर थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन डॉक्टर के पास ज़रूर दिखाएं। यदि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस असरदार नुस्खे से लाभ हो सके। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।